तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब लोग ठीक है। तो आज एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूँ मैं आप सभी के सामने Study with Sayan। और जल्दी से आप लोग SUBSCRIBE करके रख दीजिए चैनल को, क्योंकि आगे भी इसी टाइप का वीडियो आपको जल्दी से नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। <clears throat> तो नोटिफिकेशन आप लोग ऑन करके रखिए। तो ज़्यादा टाइम ना लेते चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो ये जो टाइटल और थंबनेल देखा आप लोग समझ ही चुके होंगे, ये SSC GD constable मतलब कुछ ही दिन पहले इसका फाइनल मेरिट निकल का निकल का आ गया है 2018 का बैच का, ठीक है। तो ये फिर से न्यू वैकेंसी रिलीज़ भी कर दिया, तो बहुत ही अच्छा न्यूज़ है और एसएससी के तरफ से बहुत ही अच्छा एक वर्क भी है, काम भी है। ये बहुत ही ज़्यादा पहले ये फास्ट वर्क कर रहा है, क्योंकि 20 तारीख को ये रिलीज़ किया है मेरिट लिस्ट और अभी इसको एक मंथ के बाद एप्लीकेशन स्टार्ट भी शुरू हो जाएगा। तो ये SSC GD Constable Recruitment 2021 का लेटेस्ट रिक्रूटमेंट है SSC GD constable का। तो CAF जिसको हम लोग बोलते हैं 8 मिलिट्री फोर्स या पैरा मिलिट्री फोर्स, ये भी आप लोग नाम से पहचाने हैं। तो स्टार्टिंग डेट एप्लीकेशन का कब है? 25 मार्च टेंटेटिव एक एप्लीकेशन डेट है। एसएससी का Official Website में जाके आप लोग उसका जो कैलेंडर लिस्ट होता है वहाँ पर भी आप लोग देख सकते हो। ऑफिशियल अपडेट भी दे दिया है 25 मार्च। ऑफिशियल पीडीएफ देख के मैंने नहीं बता रही हूँ क्योंकि बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी, बहुत बड़ा पीडीएफ भी रहता है। तो starting date 25 March, online application आप लोगों को करना है। लास्ट डेट है टेंथ मई और फी पेमेंट का लास्ट डेट है टेन मई 2021। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड आपको जुलाई में हो जाएगा। CBT date two to twenty five August two thousand twenty one. तो आप लोग इसको हिसाब से आप लोग अप्लाई कर लेना, ठीक है। इसी हिसाब से आप लोग अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर लेना, क्योंकि पहले क्या होता है, पहले एग्ज़ाम होता है, तो एग्ज़ाम कोई अच्छे से नंबर लेके आए तो उसका जो चांसेस है या आप लोग जो सिलेक्ट करते हो आपका फर्स्ट ऑप्शन टोटल आठ आठ रहता है फोर्स, ठीक है। दो सेंट्रल का एकदम NIA SSF दो छोड़ के टोटल छः आपको सिलेक्ट करना रहता है, ठीक है। First choice, second choice, third choice ऐसा करके। तो आप जैसे नंबर लेके आओगे वैसे आपको सिलेक्शन भी होने वाला है ऑप्शन। तो एप्लीकेशन फ़ी के बात किया तो यहाँ पर जनरल एंड ओबीसी के लिए वन हंड्रेड रुपये एप्लीकेशन फ़ी है। SC ST and ex service का मैन के लिए कोई फ़ी नहीं है, फीमेल के लिए भी कोई फ़ी नहीं है, ठीक है। तो मेल फीमेल यहाँ पर दोनों का आप लोग अप्लाई कर सकते हो। तो जॉब लोकेशन एनीवेयर इंडिया के एनीवेयर। और age limit first as on first August 2020 आपको कैलकुलेट करना है। मिनिमम 18 इयर्स एज रिक्वायरमेंट है, maximum 23 years. Number of post इतना अभी तक बताया नहीं है, एप्लीकेशन शुरू हो जाने से पहले आप लोगों को पता चल जाएगा। पोस्ट नेम जो है आपको C A P F, N I A, S S F, rifle rifleman in Assam rifle examination 21। Pay scale जो है ये 22,000 से इसका स्टार्टिंग पर मंथ, तो जिस हिसाब से आप लोग सिलेक्शन होगा जिस पोस्ट में, ठीक है, उसी हिसाब से यहाँ पर पर मंथ पे स्केल भी रहता है। तो मिनिमम एक स्टार्टिंग सैलरी है 22,000 आप मान लीजिए, ठीक है। N I A, S S F इसमें थोड़ा ज़्यादा रहता है। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है ये आपको टेंथ क्लास पास चाहिए, किसी भी बोर्ड से, कि, किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड या कोई भी स्कूल से आप लोग पास, कोई भी बोर्ड से पास करके रखे हो तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। जस्ट टेंथ क्लास पास होना चाहिए। तो आप पहले क्या होगा इसका सिलेक्शन बेस जो है पहले रिटन एग्जामिनेशन, रिटन एग्जामिनेशन जैसे आप लोग क्वालिफाई कर, करोगे आपको फिजिकल स्टैंडर्ड में पास होना है। तो वहाँ पर male general and OBC and SC के लिए 170 cm हाइट रहना चाहिए, मेल एसटी के लिए 162 cm, ठीक है। Female general SC and OBC के लिए one fifty C, one fifty seven C M and female ST के लिए 150 C M. Chest general SC and OBC के लिए 80 cm और 5 cm आपको एक्सपेंड करना है मिनिमम, मतलब एक्सपेंड करके आपको 85 करना है। मेल एसटी के लिए 76 cm, 5 cm आपको एक्सपेंस कर, करके 81 करना है। फीमेल के लिए कोई चेस्ट नहीं है, मतलब कुछ भी होगा तो चलेगा। Running 5 kilometre run in 24 minute, किसी के साथ आपका कंपटीशन नहीं होगा, ठीक है। जस्ट 24 मिनट के में आपको 5 किलोमीटर रन कंप्लीट करना होगा। और फीमेल के लिए 1.6 kilometre run 8 minute thirty thirty second time रहेगा। तो इंटरेस्टेड कैंडिडेट आप लोग अप्लाई कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखी है, ठीक है। 25 मार्च से आपसे एप्लीकेशन शुरू हो जाएगा, टेंथ मई लास्ट डेट है। तो मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करते हैं, यहाँ पर आपको कंप्यूटर टेस्ट होता है, ठीक है। इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेज रहता है, किसी भी एक लैंग्वेज आप लोग दे सकते हो, ठीक है। एग्ज़ाम दे के भी आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने वाला ऑनलाइन एग्जामिनेशन, जैसे आप लोग क्वालिफाई करोगे आपको P S T physical test जो होता है, efficiency state and physical standard test, आपको ये क्वालिफाई करना है। उसके बाद मेडिकल टेस्ट, इसका बाद आपको आ जाएगा final selection, final merit list.
तो आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप लोग चेक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखी है, Official Website का भी लिंक दे रखी है। तो वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी आई होप। और अभी तक आप चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो जल्दी से SUBSCRIBE करके बाजू में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल करके रखिए, क्योंकि आगे भी नोटिफिकेशन आपके पास मिल जाए। तो आज के लिए मेरे तरफ से इतना ही। Thank you for watching.